नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Rakshit Singh. देश में कोरोना का जो बम है वो फटा हुआ है, चारों तरफ महामारी जो है वो फैली हुई है, लेकिन इसी कोरोना की महामारी के बीच में हमारे देश में मनाया जा रहा है vaccination utsav. एक तरफ महामारी है तो दूसरी तरफ vaccination utsav. और अगर हम आंकड़ों की बात कर लें तो एक आंकड़ा बड़े जोर शोर से पूरी की पूरी जो केंद्र सरकार है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार है, वो प्रचारित और प्रसारित करने में लगी हुई है कि पूरी दुनिया में सबसे तेजी के साथ में 10 करोड़ जो टीके हैं वो लगाने का रिकॉर्ड हमने बना लिया है। यानी कि हिंदुस्तान दुनिया का सबसे तेजी के साथ 10 करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन लगाने वाला देश बन गया है। लेकिन असल में आंकड़े क्या कुछ कहते हैं और इसके इतर जो आंकड़े हैं वो किस तरह की हमारी जो तैयारी है देश की कोरोना वैक्सीनेशन को लेकर वो क्या कुछ कहती है, ये भी आपको बताऊंगा। लेकिन साथ ही साथ एक चीज और है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जैसे कहा था आपदा में अवसर, तो आपदा एक बार फिर से देश के ऊपर आन पड़ी है। कोरोना का बम जो है वो फटा हुआ है पूरे देश में। पूरी दुनिया में अगर बात कर लें तो दूसरे सबसे ज्यादा जो कोरोना के मामले हैं वो हिंदुस्तान में आज की तारीख में हो चुके हैं। पहले पायदान पर अमेरिका है और ब्राजील को पीछे छोड़ के अब हिंदुस्तान दूसरे पायदान पर पहुंच गया है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरीके से आपदा में अवसर की बात कही थी, तो भारत की जो वैक्सीन बनाने वाली कंपनियां हैं, आखिर उन्होंने किस तरीके से आपदा में अवसर ढूंढ लिया है, ये भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं आंकड़ों की, उन आंकड़ों की जो आंकड़े भारत सरकार यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो स्वास्थ्य मंत्री हैं, देश के स्वास्थ्य मंत्री हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, वो दे रहे हैं। और चारों तरफ उस आंकड़े को लेकर ढोल की जो पिटाई है वो की जा रही है, यानी कि ढपली पूरे देश भर में उस आंकड़े को लेकर बजाई जा रही है। आंकड़ा है कि पूरी दुनिया में हमने सबसे तेजी के साथ में 10 करोड़ वैक्सीन वैक्सीनेशन का जो लक्ष्य है वो हासिल कर लिया है। सबसे तेजी के साथ में 10 करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन लगाया गया है। लेकिन असल में जो आंकड़ा है वो मैं अब आपको बताता हूं। पूरे देश में एक फीसदी लोगों को भी अभी तक वैक्सीनेशन नहीं लगा है। 0.9% लोगों को ही आज की तारीख तक वैक्सीनेशन लगा है। 0.9% वैक्सीनेशन का मतलब है कि जिन लोगों को दोनों dose, complete dosage of vaccination लग चुकी हो, ऐसे लोगों की जो संख्या है वो देश की पूरी आबादी की महज 0.9% है। और जिन विकसित देशों से हमारा मुकाबला होना चाहिए उन देशों के सामने हमारे आंकड़े किस तरीके के हैं, ये मैं आपको सिलसिलेवार तरीके से बताता हूं। इस स्लाइड में आप देख सकते हैं कि आंकड़े आपको नजर आएंगे। ये दरअसल आंकड़े हैं आर वर्ल्ड इन डेटा के, और ये आंकड़े बताते हैं कि पूरी दुनिया में 77.4 करोड़ लोगों को अभी तक वैक्सीनेशन की जो डोजेज हैं वो दी गई हैं। इसमें से जो फुल्ली वैक्सीनेटेड लोग हैं, यानी कि जिनको पूरी की पूरी डोजेज जो कंप्लीट है वो मिल चुकी हैं, चाहे किसी में वैक्सीन में दो डोज लग रही हो या किसी में तीन, तो वो संख्या है 16.9 करोड़, यानी कि पूरी दुनिया में 77.4 करोड़ लोगों को डोज दी गई है। फुल्ली वैक्सीनेटेड 16.9 करोड़ हैं और अगर पूरी दुनिया की जनसंख्या के हिसाब से देखें तो ये महज 2.2 फीसदी है। अब बात कर लेते हैं उन देशों की कि आखिरकार जब देशों की फेरिस्त बनती है जिसमें अमेरिका है, ब्राज़ील है, चाइना है और हिंदुस्तान है, तो इस पूरी की पूरी लिस्ट में आखिरकार भारत के आंकड़े किस तरीके के हैं और भारत किस नंबर पर, किस पायदान पर आता है। तो सबसे पहले इस लिस्ट को देखिए। ये लिस्ट बताती है कि अमेरिका में जिन लोगों को वैक्सीन की डोज दी गई है उनकी संख्या है 18.3 करोड़। फुल्ली वैक्सीनेटेड लोगों की संख्या है 7.07 करोड़, यानी कि अमेरिका की कुल आबादी का जनसंख्या के 21.5 फीसदी लोगों को वैक्सीनेशन किया जा चुका है। अब चीन की बात करते हैं तो चीन में सिर्फ एक आंकड़ा निकलकर सामने आया है कि 16.4 करोड़ लोगों को वैक्सीन मिली है। कितने लोगों को फुल्ली वैक्सीनेट किया गया है, कितने फीसदी आबादी को किया गया है, ये सब आंकड़े सामने नहीं हैं क्योंकि चीन अपने आंकड़ों को काफ़ी ज़्यादा छुपाता है, पूरी दुनिया को इस बात का मालूम है। अब बात करते हैं हिंदुस्तान की। हमारे देश में 10 करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन देने का जो आंकड़ा है वो सबसे तेज़ी के साथ कवर किया गया। हिंदुस्तान में अभी तक 10.2 करोड़ लोगों को डोसेज वैक्सीनेशन के दिए गए हैं। लेकिन अगर फुल्ली वैक्सीनेटेड लोगों की बात करें कि यानी कि जिनको पूरा कंप्लीट जो डोज है वैक्सीनेशन की वो दी जा चुकी है, तो वो संख्या सिर्फ 1.27 करोड़ है। 1 करोड़ 27 लाख लोगों को ही फुल्ली वैक्सीनेट अभी तक किया गया है और ये भारत की कुल आबादी का बैठता है 0.9 फीसदी। यूके की बात कर लें तो कुल मिलाकर 3.9 करोड़ लोगों को डोजेज दी गई हैं। फुल्ली वैक्सीनेटेड लोगों की संख्या है 69.9 लाख, यानी कि 70 लाख से कम, लेकिन उनकी आबादी का ये जो जनसंख्या है उसका बैठता है 10.5 फीसदी। ब्राजील की बात कर लें तो 2.65 करोड़ लोगों को वैक्सीनेट किया गया है और 60 से ज़्यादा लोगों को फुल्ली वैक्सीनेट किया गया है, यानी पूरी आबादी का महज 2.9 फीसदी। अब अगर इन देशों की फेरिस्त में हम देखें तो अमेरिका की 21 फीसदी से ज़्यादा जनता को फुल्ली वैक्सीनेट किया जा चुका है, चीन का आंकड़ा सामने नहीं है। यूके की बात करें तो 10.5 फीसदी जनसंख्या को वैक्सीनेट किया जा चुका है और इसी तरीके से अगर ब्राज़ील की बात करें तो 2.9 फीसदी लोगों को वैक्सीनेट किया जा चुका है। लेकिन बात अगर हिंदुस्तान की करें तो अभी तक एक फीसदी जनता भी जो है वो फुल्ली तरह फुल्ली वैक्सीनेशन वाली कैटेगरी में नहीं है आई है, पूरे तरीके से वैक्सीनेशन नहीं हुआ है, सिर्फ 0.9 परसेंट, ये याद रखिएगा। और अब बात करते हैं आपदा में अवसर की।
जब देश भर में महामारी फैली हुई है और दूसरी तरफ vaccination utsav मनाया जा रहा है, तो ऐसे में आपदा में अवसर वाली बात जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कही थी, कम से कम देश के अंदर जो वैक्सीनेशन बनाने वाली दो बड़ी कंपनियां हैं उन्होंने तो आपदा में अवसर ढूंढ लिया है। और ये आपदा में अवसर इस तरीके से ढूंढा है कि भारत बायोटेक, जो कि covaccine के नाम से Vaccine बना रही है, उसने भारत सरकार से कहा है कि मुझे डेढ़ सौ करोड़ रुपए दिए जाएं। डेढ़ सौ करोड़ रुपए किस बात के लिए? डेढ़ सौ करोड़ रुपए इस बात के लिए क्योंकि भारत बायोटेक की दो मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं, एक बेंगलोर में और दूसरी हैदराबाद में। और अगर ज़्यादा संख्या में अब Vaccine चाहिए क्योंकि कोरोना का विस्फोट हो चुका है, तो पिछहत्तर करोड़ रुपए में बेंगलोर वाली लाइन से उत्पादन बढ़ाया जाएगा और पिछहत्तर करोड़ रुपए में हैदराबाद वाली लाइन से। इसलिए भारत बायोटेक को भारत सरकार से चाहिए डेढ़ सौ करोड़ रुपए। अब बात करते हैं इससे बड़े आपदा में अवसर की। दूसरी कंपनी है सीरम इंस्टीट्यूट। सीरम इंस्टीट्यूट ने भी इसी तरीके से भारत सरकार से गुहार लगाई है कि अब क्योंकि कोरोना विस्फोट पूरी दुनिया में हो चुका है और हमारे देश में भी आंकड़े लगातार बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में सीरम इंस्टीट्यूट ने भी आपदा में अवसर ढूंढा है और कहा है कि हमें भी पैसा चाहिए। कितना पैसा चाहिए? सीरम इंस्टीट्यूट ने कहा है कि जो मौजूदा उनकी क्षमता है Vaccine बनाने की, उसको अपग्रेड करने के लिए उनको तीन हज़ार करोड़ रुपए चाहिए। तो पिछहत्तर और पिछहत्तर, डेढ़ सौ करोड़ रुपया चाहिए भारत बायोटेक को और तीन हज़ार करोड़ चाहिए सीरम इंस्टीट्यूट को। और सीरम इंस्टीट्यूट ने साथ ही साथ एक बात और भी कही है कि अगर एक डेडिकेटेड कोविशील्ड फैसिलिटी, कोविशील्ड यानी कि जो Vaccine सीरम इंस्टीट्यूट बनाता है, अगर डेडिकेटेड कोविशील्ड फैसिलिटी चाहिए तो उसके लिए भी कंपनी को एक हज़ार करोड़ रुपए अलग से चाहिए। तो कुल मिलाकर स्थितियां ऐसी हैं कि आंकड़े अपने आप गवाही देते हैं। भले ही हमने दस करोड़ लोगों को वैक्सीनेशन सबसे तेजी से पूरी दुनिया में कर लिया हो, लेकिन अभी तक कुल आबादी की एक फीसदी जनता को भी हम पूरे तरीके से फुल्ली वैक्सीनेट नहीं कर पाए हैं। दूसरी तरफ जो बाकी देश हैं वो पच्चीस फीसदी तक भी अपनी जनता को वैक्सीनेट कर चुके हैं। तो ये आंकड़े हैं और आंकड़े खुद ब खुद गवाही देते हैं कि आखिरकार हकीकत क्या कुछ है। वहीं अब बात कर लेते हैं दूसरी कि आपदा में अवसर किस तरीके से ढूंढा जाए। तो ये देश के अंदर जो दोनों Vaccine बनाने वाली कंपनियां हैं उन्होंने दिखा दिया है। एक कंपनी को चाहिए पिछहत्तर और पिछहत्तर डेढ़ सौ करोड़ रुपए अपनी दोनों फैसिलिटीज़ में उत्पादन बढ़ाने के लिए। वहीं सीरम इंस्टीट्यूट को चाहिए तीन हज़ार करोड़ रुपए मौजूदा जो उत्पादन क्षमता है उसको बढ़ाने के लिए, और कोविशील्ड की एक अलग से पूरी डेडिकेटेड लाइन लगाने के लिए हज़ार करोड़ और चाहिए। यानी कि दोनों कंपनियों की अगर हम बात कर लें तो कुल मिलाकर चार हज़ार एक सौ पचास करोड़ रुपए इन कंपनियों को चाहिए उत्पादन क्षमता अगर बढ़ानी है तो। जिस तरीके के कोरोना के चलते देश भर में, दुनिया भर में हालात हैं वो किसी से छुपे नहीं है, सबको इसके बारे में मालूम है। लेकिन भारत में असल में क्या कुछ स्थिति है वो स्थिति हमने आपके सामने रखने की कोशिश की। अब आप खुद इन आंकड़ों को भी देखिएगा, समझिएगा, और चिंतन और मनन कीजिएगा कि आखिरकार कोरोना के नाम पर जो ये पूरा का पूरा एक तरीके से माहौल हम लोग देख रहे हैं कि चुनावी रैलियों में कोरोना का कोई असर नहीं होता, नेता धड़ाधड़ रैलियां करते रहते हैं, चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हों, गृह मंत्री हों या फिर अन्य पार्टियों के नेता हों, तृणमूल Congress की तरफ से ममता बनर्जी हों या जो भी नेता हों, चुनाव में कोरोना का कोई असर नहीं। लेकिन जब कोरोना के हालात इस तरीके के हैं तो आखिरकार आंकड़े किस बात, जो आंकड़े हैं वो खुद ब खुद इस बात की गवाही दे रहे हैं कि आखिरकार हमारे देश में हालात क्या कुछ हैं।